Kp3 Geographic channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम लोग अध्याय तेरह महासागरीय जल के बारे में अध्ययन करते देखते हैं। सबसे पहले हम लोग इसके परिचय में देखेंगे कि जलमंडल हमारी पृथ्वी का एक महत्वपूर्ण मॉडल है। पृथ्वी का वह भाग जो जलराशियों और जल का भंडार है, जलमंडल कहलाता है। पृथ्वी के इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जलमंडल का साम्राज्य है, जो हमारी धरती की वर्षा के रूप में जल प्रदान कर प्यास बुझाता है। और इस प्रकार से मौसम विज्ञान की भांति समुद्र विज्ञान भी भूगोल की एक महत्वपूर्ण शाखा है, जो जलमंडल का विशद ज्ञान कराता है। जलमंडल के अंतर्गत महासागर, सागर, खाड़ियाँ आदि सम्मिलित होते हैं और इस प्रकार से जलमंडल मानवीय क्रियाकलापों का केंद्र है। तब जलमंडल उसका जीवनदाता है। जलमंडल जीव जंतुओं और वनस्पति का अक्षय भंडार है। जलमंडल के कारण ही पृथ्वी के जीव सौभाग्यशाली हैं कि उनका अवतरण उस जलीय ग्रह पर हुआ है, जिसे नीला ग्रह या ब्लू प्लैनेट कहते हैं। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे कि जल हमारे सौरमंडल का उपयोगी और दुर्लभ पदार्थ है, जो सूर्य अथवा सौरमंडल में अन्यत्र कहीं उपलब्ध नहीं है। जलमंडल का प्रमुख घटक जल है, जो जीवनदायी होने के कारण जीवों के लिए आवश्यक घटक बन जाता है और इस प्रकार से जल से हमारा अस्तित्व है। इसलिए कहा जाता है कि जल है तो आज और कल दोनों सुरक्षित है। आगे हम लोग जलीय चक्र या कह लीजिए वाटर साइकिल के बारे में अध्ययन करते हैं। आइए देखते हैं। जल एक ऐसा चक्रीय संसाधन है जिसका उपयोग बार-बार किया जा सकता है। जल का महासागरों से वर्षा के रूप में महाद्वीपों पर पहुंचना, तथा पुनः नदियों के माध्यम से महासागरों में पहुँच जाना जल चक्र कहलाता है। और इस प्रकार से जलीय चक्र वह प्रक्रिया है जो पृथ्वी के नीचे, पृथ्वी के ऊपर तथा वायुमंडल में जल संचलन की व्याख्या प्रस्तुत करता है। और इस प्रकार से पृथ्वी पर जीवन का अस्तित्व जल चक्र पर निर्भर है। और इस प्रकार से यह पृथ्वी पर करोड़ों वर्ष वर्ष से गतिमान है और भविष्य में भी गतिमान बना रहेगा। वायु की भांति जल भी जीवों का जीवनदाता है। फिर भी प्रकृति ने पृथ्वी पर इसके वितरणों को बड़ा असमान बनाया है। का ये मानचित्र है और इसमें वर्षण, वाष्प, वाष्पोत्सर्जन, संघनन, वायु का अभिगमन, ये सब सारी चीज़ें दिखाई गई हैं। महासागर। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे कि पृथ्वी के कुछ क्षेत्र में जल बहुतायत से उपलब्ध है, जबकि कुछ क्षेत्र इसकी कमी से पीड़ित रहते हैं। उत्तरी गोलार्ध की अपेक्षा दक्षिणी गोलार्ध में जल अधिक है और इस प्रकार से जलमंडल में जल द्रव, गैस और ठोस रूप में पाया जाता है और इस प्रकार से यह इन्हीं तीनों रूपों में चक्कर लगाता है। जल का संबंध महासागरों, वायुमंडल, भूपृष्ठ, अधःस्थल और जीवों के मध्य आदान प्रदान के रूप में बना रहता है। और इस प्रकार से आगे हम लोग देखेंगे कि पृथ्वी के इकहत्तर प्रतिशत क्षेत्र पर जल का तथा शेष उनतीस प्रतिशत भाग पर स्थल का विस्तार पाया जाता है। महासागरों में खारा जल पाया जाता है, जबकि ताज़ा जल झीलों, नदियों, भौम जल तथा हिम के रूप में पाया जाता है। और इस प्रकार से पृथ्वी पर जल का मुख्य स्रोत वर्षा है। वर्षा का जल लगभग उनसठ प्रतिशत अंश वाष्पीकरण के द्वारा वायुमंडल में चला जाता है। शेष इकतालीस प्रतिशत जल धरातलीय जल तथा भूगर्भीय जल के रूप में संचित रहता है।
और इस प्रकार से पर्वतों पर हिम का रूप धारण कर लेता है। आगे हम लोग देखेंगे कि हमारी पृथ्वी पर नवीकरणीय जल की मात्रा सीमित है, जबकि बढ़ती जनसंख्या के कारण इसकी खपत निरंतर बढ़ रही है। वर्तमान समय में विश्व में स्थानिक और कालिक दृष्टि से जलाभाव का संकट उत्पन्न हो रहा है।
और इस
प्रकार से नदियों में जल प्रदूषण बढ़ने से इस संकट की स्थिति और भी गंभीर होती जा रही है। और इस प्रकार से वर्तमान में समूचे विश्व के समक्ष जल संसाधनों के संरक्षण और जलाभाव को दूर करने की समस्या विकट बनी हुई है। हम लोग देखेंगे कि महासागरीय अधस्थल का उच्चावच। आइए देखते हैं। महासागर पृथ्वी की बाहरी परतों के विशाल और गहरे गर्तों में स्थित है। इसका तल या अधस्थल सर्वत्र एक समान नहीं है। भूगोलविदों ने महासागरीय भाग को निम्न पाँच महासागरों के रूप में वर्गीकृत किया है। आइए देखते हैं। जिसमें पहला है प्रशांत महासागर, दूसरा है हिंद महासागर, तीसरा है अटलांटिक महासागर, चौथा है दक्षिणी महासागर और पांचवा है आर्कटिक महासागर। आगे चलते हैं। आगे हम लोग देखेंगे कि महाद्वीपीय अधस्थल का विस्तार सागर तल के नीचे तीन से छः किलोमीटर तक पाया जाता है। इसके अधस्थल का उच्चावच विशिष्टताएँ लिए हुए हैं। इसके धरातल की अनेक स्थलाकृतियाँ ज्वालामुखी की निक्षेपण क्रियाओं से बनी और इस प्रकार से महासागरीय अधस्थल का विभाजन हम लोग देखेंगे। आइए देखते हैं। इस प्रकार से महासागरीय अधस्थल को निम्न भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला है महाद्वीपीय शैल्फ, दूसरा है महाद्वीपीय ढाल, तीसरा है गहरे समुद्री मैदान, चौथा है महासागरीय गंभीर। और इस प्रकार से सबसे पहले हम लोग देखेंगे महाद्वीपीय शैल्फ। आइए देखते हैं। महाद्वीप का विस्तार सीमांत क्षेत्र महाद्वीपीय शैल्फ कहलाता है।
जिसे उथले सागर तथा खाड़ियाँ घेरे रहते हैं। महासागर के इस सबसे उथले भाग का ढाल मात्र एक प्रतिशत होता है। महाद्वीपीय शेल्फ प्रत्येक महासागर में अलग अलग चौड़ाई वाले होते हैं, जो औसत रूप में 80 किलोमीटर तक चौड़े होते।
और इसते हैं।
प्रकार से साइबेरियन शेल्फ 1500 किलोमीटर चौड़ा विश्व का सबसे बड़ा शेल्फ है। कुछ शेल्फ 30 से 600 मीटर तक गहरे होते हैं। इसमें नदियाँ, हिमनद तथा पवन विभिन्न मोटाई से अवसाद जमा करती हैं। इन्हीं में अवसादी शैलों तथा जीवाश्म ईंधन के भंडारों की उत्पत्ति होती है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे महाद्वीपीय शेल्फ या शेल्फ विभंग।
और हैं।
इसमें है महाद्वीपीय ढाल है, महाद्वीपीय उभार है, महासागरीय गर्त है, ये भूपर्पटी है, ये महाद्वीपीय किनारा।
आगे
चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे ये गंभीर महासागरीय बेसिन है, ये जो दिखाई दे रहा है। इसके बाद गंभीर समुद्री खाई है, वितलीय मैदान यहाँ है, ये बना हुआ है, वितलीय पहाड़ी है, निमग्न द्वीप है, समुद्री टीला है।
हैं।
आगे है महासागरीय अधस्थल के उच्चावच में महासागरीय मध्य, मध्य महासागरीय कटक, भूपर्पटी, विभंग अनुपात, मध्य महासागरीय कटक, ये सब चीज़ें। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे महाद्वीपीय ढाल। आइए देखते हैं महाद्वीपीय बेसिनों और महाद्वीपीय शेल्फ को जोड़ने वाले ढालू भू जोड़ने वाले ढालू आकृति महाद्वीपीय ढाल कहलाती है। इसके ढाल की प्रवणता दो डिग्री से पाँच डिग्री तक तथा गहराई 200 मीटर से 3000 मीटर तक होती है और इस प्रकार से इसी भूभाग में कैनियन तथा गहरी खाइयाँ भी बनती हैं।
आगे चलते हैं।
आगे हम लोग देखेंगे गंभीर सागरीय मैदान। महाद्वीपों के बेसिनों के मंद ढाल गंभीर सागरीय मैदान बन जाते हैं या कहलाते हैं। ये चिकने तथा सपाट होते हैं। 3000 से 6000 मीटर गहरे सागरीय मैदान मिट्टी, गाद और महीन कणों वाले अवसादों से भरे होते हैं।
आगे है।
महासागरीय गर्त, आइए देखते हैं। खड़े किनारे वाले संकीर्ण बेसिन तथा सबसे गहरे महासागरीय गर्त कहलाते हैं। इनकी सामान्य गहराई अपने निकटवर्ती क्षेत्र से तीन से पाँच किलोमीटर तक होती है। इनका संबंध सक्रिय ज्वालामुखी तथा भूकंपीय क्षेत्रों से रहता है। इनका अध्ययन प्लेटों के संचलन को जानने की दृष्टि से उपयोगी है।
और इस प्रकार से विश्व के सत्तावन गर्तों में से बत्तीस प्रशांत महासागर में, उन्नीस अटलांटिक महासागर में तथा छः हिंद महासागर में स्थित है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे उच्चावच की लघु आकृतियाँ। और इस प्रकार से आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे मध्य महासागरीय कटक। आइए देखते हैं। मध्य महासागरीय कटक की रचना दो पर्वतीय श्रृंखलाओं के द्वारा की जाती है। इनकी ऊंचाई 2500 मीटर तक होती है। आइसलैंड मध्य अटलांटिक कटक का ही एक आगे है समुद्री टीला। समुद्री तली से नुकीले रूप में ऊपर उठने वाला पर्वत समुद्री टीला कहलाता है। इनका निर्माण ज्वालामुखी द्वारा होता है। इनकी ऊंचाई तीन हज़ार से पैंतालीस सौ मीटर तक होती है। प्रशांत महासागर में हवाई द्वीप के निकट ये खूब पाए जाते हैं। आगे है सबसे सपाट जलमग्न कैनियन। महासागरीय तली की ये गहरी घाटियाँ होती हैं। ये महाद्वीपीय शेल्फ के आर पार कट जाने से बनती है। हडसन कैनियन विश्व की प्रख्यात सपाट जलमग्न कैनियन है। अब आगे है निमग्न द्वीप। सागर तल में क्रमिक अवतलन से बने चपटे शिखर वाले द्वीप निमग्न द्वीप कहलाते हैं। प्रशांत महासागर में लगभग दस हजार निमग्न द्वीप विद्यमान। आगे है प्रवाल द्वीप। प्रवाल भित्तियों से बने छोटे छोटे द्वीप प्रवाल द्वीप कहलाते हैं। चारों ओर से घिरे ये द्वीप सागरीय अनूप का एक भाग होते हैं। ये स्वच्छ या खारे जल से घिरे होते हम लोग चलते हैं। महासागरीय जल का तापमान, आइए देखते हैं। महासागरीय जल के तापमान का स्रोत भी वास्तविक रूप से सूर्य ही है। जल स्थल की अपेक्षा देर में गर्म तथा ठंडा होता है। सागरीय जल भारी होता है, इसलिए इसमें ताप ग्रहण करने की क्षमता स्वच्छ जल की तुलना में कम होती है, परंतु यह ताप का उत्तम संचालक है। सागरीय जल में व्याप्त तापमान की मात्रा थर्मोपाइल के नाम से नापी जाती है। वर्सेली नामक वैज्ञानिक ने यह सिद्ध कर दिया है कि समुद्र की ऊपरी सतह पर एक मीटर की गहराई तक तापमान अधिक रहता है और उस सतह से तले पर तापमान कम रहता है। आगे हम लोग देखेंगे तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। आइए देखते हैं। महासागरों में तापमान का वितरण सभी स्थानों पर एक समान नहीं पाया जाता है। इसके वितरण पर निम्नलिखित भौगोलिक तथ्य अपना प्रभाव डालते हैं, जिसमें पहला है अक्षांश रेखाएँ या लेटीट्यूड्स। आइए देखते हैं। चूँकि भूमध्य रेखा पर सूर्य सदैव लंबवत चमकता है, अतः भूमध्य रेखीय भागों में समुद्री सतह का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। ज्यों-ज्यों ध्रुवों की ओर जाते हैं, समुद्री सतह का तापमान भी कम होता जाता है और इस प्रकार से 40 डिग्री अक्षांश के समीप 16 डिग्री 16 डिग्री सेल्सियस तथा ध्रुवीय प्रदेशों में 10 डिग्री सेल्सियस तापमान रहता है। आगे हम लोग देखेंगे दूसरा है प्रचलित हवाएं। समुद्रों पर चलने वाली प्रचलित हवाएं जल की ऊपरी सतह को हटाती रहती हैं, अतः नीचे का ठंडा पानी ऊपर आ जाता है, जिससे सतह का तापमान कम रहता है। जैसे महाद्वीपों के पश्चिमी तटों पर चलने वाले व्यापारिक हवाएं निम्न अक्षांशों में आकर समुद्री सतह के तापमान को कम कर देती हैं। पूर्वी तटों पर स्थिति ठीक इसके विपरीत रहती है। तीसरा, महासागरीय धाराएं या कह लीजिए ओशिन करंट्स। आइए देखते हैं। समुद्री धाराएं जल की ऊपरी परत को अपने साथ बहा ले जाती है, जिसमें समुद्र की ऊपरी सतह का तापमान बदलता रहता है। जैसे उत्तरी भूमध्य रेखीय गल्फ स्ट्रीम की गर्म धाराएं अपने प्रभाव से न्यूफाउंडलैंड तथा उत्तर पश्चिमी यूरोप के तटवर्ती भागों के तापमान में वृद्धि कर देती हैं। इसके विपरीत ठंडी ध्रुवीय धाराएं तापमान को कम करती रहती हैं।
आगे चलते
आगे हम लोग देखेंगे स्थल खंडों की स्थिति। आइए देखते हैं। खुले महासागरों की अपेक्षा स्थल खंडों से घिरे हुए सागरों का तापमान निम्न अक्षांशों में अधिक और उच्च अक्षांशों में कम पाया जाता है। जैसे भूमध्य रेखा के निकट खुले हुए महासागरों का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और स्थल के घिरे हुए लाल सागर का तापमान 32 डिग्री सेल्सियस रहता है। उच्च अक्षांशों में स्थित उत्तरी सागर पूरे वर्ष खुला रहता है और स्थल से घिरा हुआ बाल्टिक सागर जाड़ों में जम जाता है।
आगे है।
स्थल से घिरे सागरों का तापमान, ये तापमान है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे अन्य प्रभाव। समुद्री सतह के तापमान पर प्रभाव डालने वाले अन्य कारक स्थानीय मौसम, पृथ्वी की परिभ्रमण गति तथा ऋतु परिवर्तन आदि हैं।
आइए देखते
महासागरों की ऊपरी सतह के तापमान में दैनिक तापांतर लगभग नहीं के बराबर होता है, लेकिन वार्षिक तापांतर लगभग 18 डिग्री फ़ारेनहाइट पाया जाता है। जब किसी क्षेत्र में एक ऋतु में जल प्रवाह ध्रुवीय क्षेत्रों और दूसरी ओर अयन रेखीय क्षेत्रों से होता है तो वार्षिक तापांतर 50 डिग्री फ़ारेनहाइट तक हो जाता है। और इस प्रकार से सामुद्रिक सतह के तापक्रम के वितरण के दृष्टिकोण से महासागरों को निम्नांकित भागों में बांटा जा सकते हैं। आगे हम लोग देखेंगे आयन रेखीय या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। यहाँ ताप अधिक एवं तापांतर कम पाया जाता है। दूसरा है शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। कर्क रेखा एवं उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र तथा मकर रेखा एवं दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र के मध्यवर्ती भागों में तापांतर सर्वाधिक पाया जाता है। और तीसरा है ध्रुवीय क्षेत्र। ध्रुवों के निकट कम तापांतर एवं कम तापमान पाया जाता है। आगे है महासागरों में तापमान का क्षैतिज वितरण। आइए देखते हैं। ध्रुवों को छोड़कर महासागरों में लगभग अन्य सभी क्षेत्रों में सतह के नीचे की ओर तापमान घटता जाता है। भूमध्य रेखीय प्रदेशों में सतह का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस रहता है, परंतु तली की ओर घटना प्रारंभ होता है। यह घटने का क्रम एक निश्चित गहराई तक तेज होता है, तत्पश्चात मंद हो जाता है। इस प्रकार समुद्र में गहराई के साथ तापमान के घटने का मुख्य कारण सूर्य की किरणों के प्रभाव का केवल सौ फैदम की गहराई तक ही उचित दशा में पाया जाता है। सामुद्रिक तापमान के लंबवत वितरण की विशेषताएँ आइए देखते हैं। इसमें पहला है, भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में प्रतिदिन वर्षा होने के कारण वहाँ की लवणता कम हो जाती है, जिसके कारण वहाँ सतह के नीचे उच्च तापमान तथा उच्च लवणता पाई जाती है तथा अधिक गहराई पर तापमान घटने लगता है। सामान्यतः सागरीय सतह के नीचे गहराई के साथ तापक्रम घटता जाता है, लेकिन तापक्रम घटने की दर सर्वत्र समान नहीं रहती। दो तीसरा है, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर गहराई के साथ तापमान निरंतर घटता जाता है। वहीं दूसरी ओर समुद्र के नितल का तापमान भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक समान रहता है। फलस्वरूप भूमध्य रेखा पर जहां गहराई के साथ तापमान घटने की दर तीव्र होती है, वहीं ध्रुवों की ओर गिरावट की यह दर कम होती जाती है। चौथा, सामान्यतः समुद्रों में 30 फीट की गहराई पर दैनिक तापांतर तथा 60 फीट की गहराई पर वार्षिक तापांतर नहीं होता है। और आगे है, कतिपय समुद्रों में अधिक गहराई पर भी उच्च तापमान पाए जाते हैं, जैसे सारगैसो सागर, लाल सागर, भूमध्य सागर। लाल सागर में 6000 फीट की गहराई पर 70 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर पाया जाता है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे तापमान का ऊर्ध्वाधर वितरण। आइए देखते हैं। महासागरीय जल की गहराई बढ़ने के साथ साथ तापमान घटता चला जाता है। सागरीय तल एवं गहरी परतों के बीच 100 से 400 मीटर नीचे सीमा क्षेत्र होता है। वह सीमा क्षेत्र जहां तापमान में तीव्र गिरावट आती है, ताप प्रवणता थर्मोक्लाइन कहलाती है। प्रकार से महासागरीय जल के कुल आयतन की 90 प्रतिशत ताप प्रवणता इसके नीचे पाई जाती है। इस क्षेत्र में तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। मध्य अक्षांशीय महासागरों के तापमान की संरचना की सतह से तली तक निम्न तीन परतें पाई जाती हैं। इसमें पहला है महासागरीय जल की सबसे ऊपरी परत लगभग 500 मीटर मोटी होती है, जिसका तापमान 20 डिग्री से 30 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। उष्णकटिबंध में यह पूरे वर्ष तथा मध्य अक्षांशों में ग्रीष्म ऋतु में ही उत्पन्न होती है। इसकी दूसरी परत को ताप प्रवणता या थर्मोक्लाइन परत कहते हैं। इसकी मोटाई 500 से 1000 मीटर तक होती है। इसमें गहराई बढ़ने के साथ तापमान गिरता है। तीसरा, तृतीय परत अधिक ठंडी और गंभीर महासागरीय तली तक विस्तृत होती है। इसमें तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस तक पहुंचता है। इसमें गहराई में ताप परिवर्तन नाममात्र को ही होता है। महासागरीय तली के जल का औसत तापमान 27 डिग्री सेल्सियस रहता है, जो विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर क्रमशः कम होता जा, चला जाता है। इसके घटने की सामान्य दर जीरो दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक होती है। औसत तापमान 20 डिग्री अक्षांश पर 22 डिग्री सेल्सियस, 40 डिग्री अक्षांश पर 14 डिग्री सेल्सियस तथा ध्रुवों पर 90 डिग्री पर जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पाया जाता है। और इस प्रकार से उत्तरी गोलार्ध के महासागरों का तापमान अधिक तथा दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों का तापमान कम होता है, जो क्रमशः 19 डिग्री तथा 16 डिग्री सेल्सियस रहता है। आगे हम लोग देखेंगे महासागरीय जल का उच्चतम तापमान महासागरों की ऊपरी तल तथा निचले स्तर पर कम रहता है। इसके घटने की दर एक समान नहीं है और इस प्रकार से 200 मीटर तक तापमान तीव्र गति से तथा बाद में धीरे धीरे गिरता है। आगे हम लोग देखेंगे महासागरीय जल की लवणता, salinity of the ocean waters. आइए देखते हैं, आइए देखते हैं सागरीय जल के भार एवं उसमें घुले हुए पदार्थों के भार के अनुपात को सागरीय लवणता कहते हैं। एक किलोग्राम सागरीय जल में घुले हुए ठोस पदार्थों की कुल मात्रा को भी लवणता कहते हैं। और इस प्रकार से आगे हम लोग देखेंगे कि एक हज़ार ग्राम सागरीय जल में घुले नमक की मात्रा से लवणता का परिकलन।
होता है।
महासागरों में लवणता का प्रभाव न केवल उसमें रहने वाले जीवों और वनस्पतियों पर ही पड़ता है, वरन महासागरों की भौतिक विशेषताएँ, तापक्रम, घनत्व, धाराएँ, दबाव आदि भी उससे प्रभावित होती हैं। और इस प्रकार से सागर का हिमांक फ्रीजिंग पॉइंट लवणता पर आधारित होता है। और इस प्रकार से अधिक लवणता युक्त सागर देर से जमता है। इसी तरह सागर का क्वथनांक या उबाल बिंदु या बॉइलिंग पॉइंट सामान्य जल से ऊंचा रहता है।
वाष्पीकरण
की मात्रा सागरीय लवणता से नियंत्रित होती है और इस प्रकार से लवणता अधिक है तो वाष्पीकरण न्यून होता है। सागरीय लवणता के कारण जल का घनत्व भी बढ़ता जाता है। इसी प्रकार सागर में लहर एवं धाराएँ, मछली, सागरीय जीव, प्लैंकटन आदि लवणता से नियंत्रित होते हैं। आगे हम लोग देखेंगे खारापन की रचना। आइए देखते हैं। औसत रूप से 1000 ग्राम समुद्र जल में 35 ग्राम नमक पाया जाता है। इसी संदर्भ में सन अठारह सौ चौरासी में चैलेंजर अभियान के समय डिटमार ने समुद्र के लगभग सभी भागों गहराइयों के गहराइयों से जल के सतहत्तर नमूने लेकर समुद्री खारेपन का विश्लेषण किया, जिनमें सैंतालीस प्रकार की लवण का पता चला, जिसमें सात प्रकार के लवण विशेष महत्व के chlorine, sodium sulphate, magnesium, calcium, potassium, bicarbonate, bromine, borate और स्ट्रांटियम।
में है
ठीक, और इसमें है जो समुद्री नमक है वो है sodium chloride, magnesium chloride, magnesium sulphate, calcium sulphate, potassium sulphate, calcium carbonate, magnesium bromide.
आगे चलते हैं।
आगे हम लोग देखेंगे महासागरीय लवणता को प्रभावित करने वाले कारक।
यद्यपि समुद्र का जल सदैव खारा होता है, परंतु खारापन की मात्रा प्रत्येक स्थान पर समान नहीं होती है। महासागरीय लवणता को निम्नलिखित कारक प्रभावित करते हैं, जिसमें पहला है स्वच्छ जल की पूर्ति। जहाँ समुद्रों में नदियों द्वारा जितना अधिक स्वच्छ जल प्राप्त होता है, वहाँ उतनी ही लवणता कम होती है। स्वच्छ जल के स्रोत वर्षा, नदियाँ और हिमशिलाएँ हैं और इसलिए भूमध्यरेखीय प्रदेशों तथा विशाल नदियों के मुहाने पर खारापन कम रहता है। जैसे गंगा नदी के मुहाने पर लवणता तीस प्रतिशत मिलती है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे वाष्पीकरण की मात्रा एवं तीव्रता। आइए देखते हैं, जिन समुद्रों पर तापक्रम ऊंचा, आकाश स्वच्छ, वायु शुष्क और गति तीव्र होती है, वहाँ वाष्पीकरण की क्रिया भी तीव्र गति से होती है। ऐसे भागों में खारेपन की मात्रा में वृद्धि हो सकती है। अयन रेखीय क्षेत्रों में खारेपन की अधिकता का यही कारण है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे तीसरा है हवाएं या विंड्स। आइए देखते हैं, उष्ण एवं गर्म हवाएं वाष्पीकरण को बढ़ावा देती हैं। उपोष्ण उच्च वायु दाब की पेटियों तथा स्थायी प्रतिचक्रवाती हवाओं के क्षेत्रों में उष्ण तथा गर्म हवाएं सदैव ऊपर से नीचे उतरती हैं। अतः इन क्षेत्रों में वाष्पीकरण की अधिकता के साथ साथ खारापन भी अधिक पाया जाता है।
आयन रेखीय
रेखीय क्षेत्रों के समीप व्यापारिक स्थायी हवाएं समुद्री जल को पश्चिम की ओर से महाद्वीपों के पूर्वी तट पर बहा ले जाती हैं, जिसमें वहाँ लवणता बढ़ जाती है। जैसे मेक्सिको की खाड़ी में लवणता 36 से सैंतीस प्रतिशत तक मिलती है। और इस प्रकार से इसके विपरीत महाद्वीपों के पश्चिमी तटों पर व्यापारिक हवाएं तटीय जल को दूर बहा ले जाती हैं। अतः नीचे के कम खारेपन का जल ऊपर आ जाता है और वहाँ कम खारापन मिलता है।
देखेंगे।
आगे देखेंगे हम लोग वर्षा या प्रेसिपिटेशन। आइए देखते हैं, अधिक वर्षा के क्षेत्रों में खारापन कम मिलता है, जैसे भूमध्य रेखीय क्षेत्र। व्यापारिक हवा के क्षेत्र में अपेक्षाकृत कम वर्षा के कारण खारेपन में वृद्धि पाई जाती है। मध्यवर्ती एवं ध्रुवीय अक्षांशों में हिम नदियों के कारण खारापन कम हो है।
आगे है।
हम लोग देखेंगे धाराएं या करंट्स। आइए देखते हैं, धाराएं भी समुद्री खारेपन का खारेपन पर अपना प्रभाव डालती हैं। उत्तरी आंध्र महासागर में खारेपन की अधिकता के कारण दक्षिणी आंध्र महासागर की धाराएं हैं। ये धाराएं बड़ी मात्रा में गर्म तथा खारा जल उत्तरी आंध्र महासागर में पहुंचती हैं, जिससे वहाँ चौंतीस से छत्तीस प्रतिशत खारापन हो जाता है। ठीक, और इस प्रकार से आज हम लोगों ने अध्याय तेरह का अध्ययन किया। आज यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।